तो फ्रेंस रिकुचिकु की कहानी में आपका स्वागत है दोस्तों तो देखो अब है रिकुचिकु की कहानी यहाँ पर आ गई है और यह देखो यहाँ पर रिकुचिकु के से बॉल के उपर मजे ले रहा है और यह दोनों देखो चिंती और चिंकु दोनों भी ना हातों से देखो केसे खेल खेल रहे हैं टाली वजा बजा कर ओहो और आभी देखो यहाँ पर रिकुचिकु के ममी पापा का आपस में जगड़ा हो गया इसलिए ओहो बैक के करण जगड़ा होने के करण रिकुचिकु के पापा जा रहे हैं अभी घर छोड़ कर बैग लेकर देखो गा यहां से उठी नहीं रहे हैं देखो कैसे चिपक गया है रिकु यहां पर चलो इनकी मा से पूछते हैं ओहो सुबा का वक्त है दोस्तों और यहां पर देखो ट्रक के पास ही रिकुचिकु के पापा ममी से उसके जगडा करके यहां पर लेटे हुए थे और रिकुचिकु की ममी यहां पर सोई है बेड़ के उपर लेकिन यह रिकुचिकु काहा है यह दोनों यहां पर खेल रहे हैं दोस्तों और यहां पर देखो रिकु और चिंटी भी आये हैं चिंटी और चिंकु भी आये दोस्तों और यहां पर देखो यह लो कैसे खेल रहे है हसी उड़ा रहे है, मजा कर रहे है ओहो, चलो पूछते हैं ने क्या हो गया एरे रिकू, अरे रिकू, तु यहाँ पे ऐसे अखेला खेल रहा है तेरी मम्मी पापा तो वहाँ प्याराम से लेटे हुए है ए लेदी जाने तो, जाने तो, मुझे क्या करना है मम्मी पापा तो, ओहो, साल में एक दिन तो उनका लड़ाई देता ही है मैं क्या कर सकता हूँ उसमें, मम्मी पापा को समझता नहीं मेरे से भी लड़ते हैं, उनसा और आपस में भी लड़ते है एरे रिको चुबेट चुबेट ऐसे ममी पपा के बारे में बोल मात ऐसे कोई बोलता है दूसरों को ममी पपा के बारे में एरे तू चुबेट तू चुबेट तुझे नहीं समझता है हमेशा जगडा देखते रहता हूं मैं मैं बोर हो चुका हूं एरे चिंकू चिंटी तुम लोग यहाँ पे खेल रहे हो तुम लोगों को समझ नहीं तुमारे घर में जगड़े नहीं होती तुम टाली मार मार के हसी उड़ा रहे हो मजा कर रहे हो बोलो बोलो चिंकी तुम ऐसी बत्तमीज केसी हो गई एलेली मैं बत्ते मीज थोड़ी हूँ एरे मुझे तो बहुत हसी आ रहा था इसकी मम्मी इसकी पपा से ऐसी बड़ बड़ करके जगड़ा कर रहे थी ओहो और क्या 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 बोल रहे थी ओह मैं सुन सुन कर तो मुझे बहुत हसी आ रहे थी ओहो रिको चिको तो इतने मोटे हो गया है ओहो इन्हें तो कुछ समस्ता ही नहीं है कुछ भी बड़ बड़ करते रहते है और मेरा मज़ा को ड़ा रहे थे मेरी ममी का मज़ा को ड़ा रहे आदे को इनका ही हो रहा है ओहो थाड अरे ये क्या कर रही हो थाड थाड अरे तुम्हें आकल ले तुम मस्ती कर रही हो चुप बेटो चिंकी अरे चिंटू तू क्या कर रहा है यहाँ पर तुझे समस्ता ने तुरी भेन को समझाना चाहिए अरे मी क्या बोलू ये सुनती किसका है अरे जाने दे जाने दे चिकु तु गुसा मत हो अरे रे गुसा होकर देखो चिकु कैसे ही चुप बेटा हुआ है चिकु बोल कुछ क्या हो गया तुझे और नहीं नहीं मैं नहीं चाहता ममी पपा जगडा करे ममी पपा नाराज है चलो मैं तुम्हारे ममी पपा को समझाती हूँ ओख़ इंशा अपिर नाराजगी क्या बात है जगडा किव हो गया कुछी कुछे पपा कुछ तो बोलो क्या हो गया कबसे हमारी बाते सुन रिए लेका कुछ बोल ने रहे है अरे क्या करूँ बेहन जी ये औरत सुबह सुबह उटती ही नहीं देखो कितना बजरा है अभी भी सोई हुई है और खराटे लेते रेती है मुझे बार बार इसको उठाना पड़ता है और ये बच्चे देखो कितने बत्मीज हो गए है मेरी सुनी नहीं रहे है और ये रिक्कु देखो मेरे बोलने के बाद में भी कैसे ये वो बॉल के ओपर खेल रहा है और तुम्हें पता है वेंजी ये बहुत हसरा था जब मैं जगड़ा कर रहा था पत्नी के साथ अरे ये मेरा बेटा होकर ये ऐसी हरकते करेगा ये मैंने सूचा ही नहीं था अरे रे रे जाने दीजे जाने दीजे बच्चे है चिकु के पपा अगर आप ही नाराज हो जाएंगे तो इनका क्या होगा अरे लेकिन अगर बच्चे ही ऐसे करेग़ तो मैं क्या करूंगा ये बच्चे अगर ऐसे करेग़ gewoon मैं मारमार कर दौक थख गया हूँ और ये देखो ये तो मेरे सामने ही पैदा हो गए है और ये भी मेरा मजाग उड़ा रहे थे अरे रे रे चिकु के पपा जाने दो नाराज मत हो जाओ मैं रिकु की मम्मी को समझाती हूँ आप चाई पी लीजिए अरे चाई मिलेगा तब बनाऊंगा तब प्यूंगा न ये तो बनाती ही नहीं उटकर मुझे ही बोलना पड़ता है क्या किसे बड़बड कर रहे थे इतना मेरे बारे में बुराई कर रहे थे तुम अरे मैं क्यों बुराई करूंगा मोतरमा अरे नहीं नहीं तुम मेरी बुराई कर रहे थे मैंने सुना है मैं चाय ने बनाती हूँ, मैं खाना ने बनाती हूँ, मैं ये ने करती हूँ, मैं वो ने करती हूँ, तुम्हारा तो हमेशा ही कंप्लेंट रेता है, अरे रे रे ऐसा मत बोलो, मैं तुम्हारी कोई चुगली खोरी नहीं कर रहा था, ना ही तुम्हारी निंदा कर रहा था, ओ अरे तुम जूट मत बोलो मैंने सुना है सब अरे चुप बेटो तुमारा तो हमेशा ही नाटक होता है बच्चों को बिगाड के रख दिया है तुमने अब मुझे बोल रही हो अगर ऐसा है तो मैं अपना ओटो रिक्षा और सबकार वगरे लेकर में घर चला जाता हूं बैग समालती हूं और पुरा खाना पिना बनाती हूं किचन देखो कैसे तुमने कभी साप किया है मेरा जाड़ू वहाँ पर पढ़ाए कभी तूटा वह जाड़ू को बनाया है लाकर दिया है सब काम मुझ से कराते हो कभी नोकरा नी रखी है मेरी चिंता किये तुमने कभी अरे अरे ऐसे कैसे बोलती हो मैंने तो हमेशा ही तुम्हारी चिंता की है तुम्हें नहीं दिखाए देता अरे क्या चिंता की है कभी संत्रे लाते हो कभी मोसम भी लाते हो थोड़ा भोत खाने को लाने से उसकी चिंता होती है सारे पैसे तुमने कल जुए में उड़ाया है मुझे तो फोन आया था लेकिन मैं रात को कुछ बोल नहीं पाई क्योंकि मैं नींद में थी अगर ऐसे करते रहोगे तो मुझे घर छोड़ कर जाना पड़ेगा अरे इसको कोन बता है कि मैंने जुआ खेला अरे कितनी जुड बोल रहे हो किसने बताया तुम्हें कि मैंने जुआ खेला है अरे अरे रिकु की ममी सुनो ये जुड है तुम्हें किसने जुड बोला है हो गई लड़ाई अरे बच्चो तुमारी मा को समझाओ मैं तो तुमारे साथ शाम से था बच्चो मैं तो कही पे गया भी नहीं अरे पपा ममी सुने तब ना ममी तो किसकी सुनती ही नहीं ममी तो अपने बड़बड करते रहती ममी से कुन लड़ेगा अरे बच्चो अरे आज जाने दो मैं खुदी बोल देता हूँ छोड़ दो मैं खुदी घर छोड़के चला जाता हूँ अरे पपा ऐसा मत करो आप घर छोड़के जाएगे तो कैसे होगा नहीं नहीं मैं घर छोड़के जा रहा हूँ बबा मैं अपना ये बैग भी लेके जा रहा हूँ जो मैंने उसको गिप्ट दिया ता मैं उसके चिंता नहीं करता मैं उसके लिए कुछ लाता नहीं हूँ का है म का मजाग उड़ाएंगे एरे बेटा इसमें पैसे बहुत है तेरे मम्मी को जितने पैसे दिये न सब उसने इसमें बैग में जमा करके रखे है इसलिए ले जा रहा हूँ और दुनिया जाए भाड में मुझे किसी से कोई लें दे नहीं मैं तो निकला प्लीज प्लीज वापस आजाओ वापस आजाओ इतने मेरी कुछी कुछी मम्मी घर फ्रेश होकर आती है एरे क्या हो गया जाने दे तेरे पपा को उनका हमेशा ही नाटक रेता है कहा जाएंगे वापस आजाएंगे वो अरे मम्य ऐसे मत बोलो ना पपा नाराज होकर चले गए अरे नाराज हो गए तो क्या हो गया क्या गुसा उनको याता है मुझे नहीं आता मैंने काफी टाइम उनको बोला है मुझे परेशान ना करे तुमें नहीं पता रात को पपा कितने लेट आते हैं मुझे टाइम भी नह उनको बोला कि मुझे खिलाने पिलाने बाहर लेकर चलो और ऐसे करते हैं अपनी बीजी शेडूल में से क्या वो मेरे लिए दो गंटे ने निकाल सकते हमारे लिए गाओ में भी हमें दस साल में एक बार लेके जाते हैं ऐसे थोड़ी होता है हम पूरा दिन उनके लिए काम करत है वो हम उनको दिखाई ने देता और सारा बिल मुद्पे फाड़ रहे है ठीके ठीके ममी आप ही देख लो आप अपने जगे पर सही हो बेटा हम तो सही है अभी उनको सही होना ज़रूरी है और दोस्तों आज की कहानी में छोटी सी कहानी में इतना ही आपके लिए हमारे च सबस्तों